Hello friends, I am Sanket. Welcome back to the another video of this playlist. Make sure that you have watched our previous video. तो प्रीवियस वीडियो में हमने Exercise 1.4 का क्वेश्चन नंबर 1 कंप्लीटली सॉल्व किया था। तो आज इस वीडियो में हम Exercise 1.4 का क्वेश्चन नंबर 2 सॉल्व करने जा रहे हैं। Exercise 1.4 का कंप्लीट सोल्यूशन आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। तो चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर 2 में बेसिकली हमें क्या करना है, हमें लिखना है डेसिमल एक्सपांशन, बट कौन से रैशनल नंबर का, ऐसे रैशनल नंबर जो कि क्वेश्चन नंबर 1 में दिए गए हैं। आप देख सकते हो क्वेश्चन नंबर 1 में लेके 1 से लेके 10 तक टोटल 10 रैशनल नंबर दिए गए हैं और इसमें से जो rational number terminating decimal expansion है उन्हीं का हमें लिखना है डेसिमल एक्सपांशन। तो हमने क्वेश्चन नंबर 1 में देखा था कि ये जो फर्स्ट क्वेश्चन है, ये जो thirteen upon three one two five दिख रहे हो, ये टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपांशन है। ऐसे में हमें इसका लिखना है डेसिमल एक्सपांशन, मतलब जब हम 3125 को 13 से डिवाइड करेंगे जो भी इसका डेसिमल एक्सपांशन आएगा वो हमें लिखना है। हम देखे, हमने ये भी जाना था कि सेवनटीन अपॉन एट ये भी टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपांशन है। फिर हमने ये भी जाना था कि फिफ्टीन अपॉन सिक्सटीन हंड्रेड ये भी डेसिमल एक्सपांशन है। फिर सिक्स्थ क्वेश्चन ये भी टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपांशन है और एट द एंड 35/50 ये भी डेसिमल एक्सपांशन है। तो टोटल आप देख सकते हो यहाँ पे 5 ऐसे नंबर्स है, ऐसे रैशनल नंबर्स है जो कि टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपांशन है और हमें इसका फाइंड करना है सिंपली डेसिमल एक्सपांशन। तो चलिए बढ़ते सबसे पहले क्वेश्चन की तरफ जो कि है thirteen upon three one two five. तो पहला क्वेश्चन आप देख सकते हो जो कि है thirteen upon three one two five. हमें पता है ये टर्मिनेटिंग है और टर्मिनेटिंग नंबर्स का ही हमें फाइंड करना है डेसिमल एक्सपांशन। तो हम लोग क्या करने वाले हैं, ये जो नंबर है इसको हम लोग डिवाइड कर देंगे। दैट मीन्स यहाँ पे आ जाएगा 13 और यहाँ पे आ जाएगा 3125। अरे यार कितना बड़ा नंबर है ये 3125 और अंदर छोटा सा नंबर 13, कैसे डिवाइड करूँगा? तो इसीलिए डिवाइड अब करना अपने आप में एक चैलेंजिंग है। तो यहाँ पे डिवाइड करने जाएंगे तो बहुत लेंदी पड़ेगा और ऐसे में कहीं गलती हो जाए तो अब भाई और कल्यादान हो जाएगा आंसर का। इसीलिए मैं डिवाइड आपको रिकमेंड नहीं करूँगा। अगर हाँ, अगर कोई जुनूनी है तो वो डिवाइड कर सकता है, इसे मैं कहूँगा हार्ड वर्क। तो यहाँ पे हम लोग हार्ड वर्क तो बिल्कुल नहीं करेंगे, हम लोग करेंगे यहाँ पे स्मार्ट वर्क। तो स्मार्ट वर्क क्या कहता है, मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूँ कि यहाँ पे बेसिक रूल कैसा है। अगर कोई आपके पास नंबर है सपोज 8, तो इसको हमें डिवाइड करना है 10 से। तो मैं आपको इतना ही कहना चाहता हूँ कि कोई भी नंबर होने दो, उसको अगर आप 10 या 100 या 1000 या फिर नीचे ऐसे नंबर जिसकी एंड में 0 होता है और स्टार्टिंग में 1, तो बेसिकली इनसे डिवाइड करना नंबर्स को बहुत आसान हो जाता है। करना कुछ नहीं होता है, बेसिकली जितने बार नंबर्स है यहाँ पे उतने नंबर के बाद शिफ्ट करना पड़ता है। सपोज एट अपॉन टेन है, आप देख सकते हो डिनोमिनेटर में सिर्फ एक ही जीरो है, दैट मीन्स हमें एक नंबर के बाद पॉइंट लगाना है। तो 8 एक नंबर हो गया और एक नंबर के बाद पॉइंट मतलब पॉइंट यहाँ लग जाएगा, इसका आंसर आ जाएगा 0.8। सपोज मैंने ले लिया ट्वेंटी फाइव अपॉन हंड्रेड, तो यहाँ पे आप देख सकते हो डिनोमिनेटर में दो जीरो है, तो मतलब मुझे दो नंबर के बाद पॉइंट लगाना है, एक है फाइव और एक है टू। ये एक नंबर, दूसरा नंबर, इसके बाद पॉइंट लगाना है, मतलब पॉइंट यहाँ आ जाएगा, तो यहाँ पे मैं पॉइंट लगा दूंगा और इसका आंसर बन जाएगा zero point two five. I hope guys आपको समझ में आ गया होगा कि हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं। चलिए आ जाते हैं बैक टू द आंसर. तो यहाँ पे हम सबसे पहले क्या करेंगे, thirteen upon three one two five, इसका जो डिनोमिनेटर में है थ्री वन टू फाइव, इसका हम कर देंगे प्राइम फैक्टराइजेशन। और हमने क्वेश्चन नंबर वन के अंदर प्राइम फैक्टराइजेशन देखा है हमने, क्या आता है, इसका आता है फाइव की पावर फाइव। अरे डिनोमिनेटर में तो फाइव की पावर फाइव है, यहाँ तो हमने बात की टेन के लिए, बट यहाँ पे हम डिवाइड नहीं कर पाएंगे, ठीक है, हम माना कि डिवाइड नहीं कर पाएंगे, बट हमारे पास एक ट्रिक है। तो फाइव को अगर मुझे टेन बनाना है तो हम लोग बेसिकली क्या करेंगे, डेफिनेटली टू से मल्टीप्लाई करेंगे। अगर मैंने फाइव को टू से मल्टीप्लाई किया तो आंसर बन जाएगा टेन, तो डिनोमिनेटर में आ जाएगा टेन। बट यहाँ पे फाइव कितनी बार लिया गया है, फाइव को फाइव पाँच बार लिया गया है, तो मुझे भी टू कितनी बार लेना पड़ेगा, टू को भी पाँच बार लेना पड़ेगा। तो मैं यहाँ क्या करूँगा, टू की पावर भी फाइव ले लूँगा। क्यों मैंने लिया, क्योंकि टेन बनाना है मुझे, बट एक टेन बनने से काफ़ी नहीं है, क्योंकि पाँच कितनी बार लिया गया है, यहाँ पे पाँच बार लिया गया है, इसीलिए मुझे टू को कितनी बार लेना पड़ेगा, पाँच बार लेना पड़ेगा। तो टू मैंने ले लिया पाँच बार, नीचे लिया तो ऊपर भी लेना पड़ेगा, क्योंकि क्वेश्चन अपने घर का तो है नहीं कि क्वेश्चन कुछ भी बदल दे। तो ये टू की पावर फाइव और टू की पावर फाइव कैंसिल हो जाएगी और हमारा क्वेश्चन जैसा था वैसा हमें मिल जाएगा। इसीलिए हमने क्वेश्चन में कुछ चेंजेस नहीं की, जिससे मल्टीप्लाई किया उससे डिवाइड भी किया है, तो क्वेश्चन हमारा प्रिजर्व है। अब देखिए हम लोग यहाँ क्या करने वाले हैं, थर्टीन इंटू टू की पावर फाइव होता है सिंपल गाइस थर्टी टू, ठीक है, और नीचे क्या बन जाएगा फाइव इंटू टू जो कि है टेन और टेन की पावर फाइव। यहाँ पे मैंने एक एक्सपोनेंट का रूल यूज़ किया जो कि बहुत सिंपल है। वो क्या कहता है, अगर बेस है ए और उसकी पावर है एम इंटू बी उसकी पावर है एम, तो देखो पावर सेम है एम और एम, तो ऐसे में नीचे के जो नंबर है वो आपस में मिल जाएंगे, that means A into B हो जाएगा और उनकी पावर हो जाएगी सिंपली एम। तो यहाँ पे ए इंटू बी करना है, तो फाइव इंटू टू जो कि होता है टेन और उनकी पावर एज इट इज़ फाइव। अब देखिए thirteen into forty, thirteen into thirty two, इसको मल्टीप्लाई करना तो बहुत आसान है, जो कि उसका आंसर आ जाएगा फोर हंड्रेड एंड सिक्सटीन और डिनोमिनेटर में कितने जीरो आ जाएंगे, टेन की पावर फाइव है, दैट मीन्स नीचे डिनोमिनेटर में पाँच जीरो आ जाएंगे। तो यहाँ पे मैंने पाँच जीरो ले लिए है। अब हमें क्या करना है, पाँच नीचे जीरो है, दैट मीन्स हमें ऊपर पाँच नंबरों के बाद शिफ्ट कर देना है, बट ऊपर तो तीन नंबर है, तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे आप जितने चाहे उतने जीरो लगा सकते हो, बट सिक्स के बाद नहीं लगा सकते। अगर सिक्स के बाद लगा दिया तो नंबर कल्यादान हो जाएगा, वो नंबर नहीं कहलाएगा, फिर तो बहुत बड़ा नंबर कहलाएगा। तो इसीलिए हमने यहाँ पे जितने चाहे आगे हम लगा सकते हैं। तो एक दो तीन चार पाँच, डिनोमिनेटर में पाँच नंबर है, तो हम लोग क्या करेंगे, न्यूमरेटर में पाँच नंबर के बाद पॉइंट लगाएंगे। तो पहला नंबर ये रहा एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच नंबर के बाद पॉइंट लगेगा, मतलब पॉइंट यहाँ लगेगा। तो इसका सिंपली आंसर बन जाएगा हमारा zero point zero zero four one six. आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे हमने ये आंसर निकाला और ये है उसका डेसिमल एक्सपांशन। अगर क्वेश्चन नंबर वन समझ में आ गया है तो डेफिनेटली उसके आगे के क्वेश्चंस भी आपको समझ में आ जाएंगे। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट कौन सा क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवनटीन अपॉन एट, क्योंकि इसका डेसिमल एक्सपांशन टर्मिनेटिंग था तो इसका हम लोग फाइंड करने वाले डेसिमल एक्सपांशन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हो जो कि है सेवनटीन अपॉन एट। जैसा क्वेश्चन नंबर वन किया था सिमिलरली इसको वैसा ही करेंगे। तो जो भी डिनोमिनेटर में है उसका फैक्टराइजेशन ले लेंगे जो कि आएगा टू का क्यूब, और ये फैक्टराइजेशन लेना हमने क्वेश्चन नंबर वन में सीखा था, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो टू की पावर थ्री है, हमें डिनोमिनेटर में क्या चाहिए, टेन चाहिए, बट डिनोमिनेटर में तो फिलहाल टू की पावर थ्री है, थ्री है। तो हमें क्या करना है, नीचे टेन लाना है, मतलब टू को किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, फाइव से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, क्योंकि टू फाइव से कितना होता है टेन। बट यहाँ पे टू कितनी बार लिया गया है, तीन बार लिया गया है, तो मुझे फाइव को कितनी बार लेना पड़ेगा, तीन बार लेना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे क्या करने वाला हूँ, सेवनटीन अपॉन टू की पावर थ्री इंटू फाइव की पावर थ्री, ऊपर भी फाइव की पावर थ्री। अब देखिए सेवनटीन इंटू फाइव की पावर थ्री गाइस कितना होता है, हमको पता है फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव एंड ट्वेंटी फाइव फाइव ज़ा वन ट्वेंटी फाइव होता है। तो फाइव की पावर थ्री हो गए वन ट्वेंटी फाइव, और डिनोमिनेटर में कितना बन जाएगा टू इंटू फाइव और इन पूरे की पावर थ्री, क्योंकि हम यहाँ पे प्रॉपर्टी यूज़ कर रहे हैं। अब ऊपर देखो गाइस, ऊपर है सेवनटीन इंटू वन ट्वेंटी फाइव, इसका मल्टीप्लाई हम कर देंगे और मल्टीप्लाई करने के बाद हमें मिल जाएगा टू वन टू फाइव और डिनोमिनेटर में बन जाएगा टेन की पावर थ्री। अब देखिए टू वन टू फाइव डिनोमिनेटर में कितने जीरो, तीन जीरो, इसका मतलब हमें तीन नंबर के बाद पॉइंट लगाना है। तो देखिए एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, तीन नंबर के बाद मतलब पॉइंट यहाँ लगेगा। तो इसका आंसर सिंपली बन जाएगा टू पॉइंट वन टू फाइव, क्योंकि तीन नंबर के बाद पॉइंट है। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो यहाँ पे भी वैसे ही करेंगे जैसे अभी के हमने दो क्वेश्चंस किए हैं। तो डिनोमिनेटर में हम लोग कर देंगे इसका फैक्टराइजेशन, और हमें पता है सिक्सटीन हंड्रेड का हमने फैक्टराइजेशन क्या निकाला था, जो कि आ गया था टू की पावर सिक्स इंटू फाइव की पावर टू। तो यहाँ पे आप देख सकते हो डिनोमिनेटर में फ़िलहाल यहाँ पे टू है और फाइव है, और हमें डिनोमिनेटर में क्या चाहिए, टेन चाहिए। वो टेन तो नहीं है, बट हमें पता है कि टू इंटू फाइव कितना हो जाएगा, टेन हो जाएगा। तो जितनी बार भी डिनोमिनेटर में टू है उतनी बार ही हमें पाँच चाहिए। तो डिनोमिनेटर में आप देख सकते हो टू कितनी बार है, छः बार है, तो हमें पाँच भी कितनी बार चाहिए, छः बार चाहिए। बट पाँच यहाँ पे कितनी बार है गाइस, यहाँ पे पाँच दो बार है। तो बेसिकली मुझे पाँच को छः बनाना है, तो कितना और एक्स्ट्रा लेना पड़ेगा, तो बेसिकली मुझे पाँच को चार बार एक्स्ट्रा लेना पड़ेगा क्योंकि दो पहले से पड़ा हुआ है। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, डिनोमिनेटर में फाइव की पावर फोर से मल्टीप्लाई कर दूंगा और न्यूमरेटर में भी फाइव की पावर फोर से मल्टीप्लाई कर दूंगा, ठीक है। तो अभी देखिए क्या बन जाएगा, तो फिफ्टीन इंटू फाइव की पावर फोर अपॉन टू की पावर सिक्स इंटू फाइव की पावर दो और ये चार कितना हो गया, छः हो गया। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं फिफ्टीन इंटू फाइव की पावर फोर। अब फाइव की पावर फोर का आंसर कितना होता है, जो कि होता है सिक्स ट्वेंटी Five whole term upon five into two या फिर टू इंटू फाइव बोलो, होल की पावर सिक्स। अब देखिए इसको जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो आपको मिल जाएगा नाइन थ्री सेवन फाइव मिल जाएगा और डिनोमिनेटर में आपको मिल जाएगा टेन की power six, that means nine three seven five और डिनोमिनेटर में कितने जीरो, छः जीरो तीन और ये हो गए छः। हमें मतलब क्या करना है, छः नंबरों के बाद जीरो लगाना है, बट यहाँ पे तो कितने नंबर है, एक दो तीन चार जीरो है, तो यहाँ पे हम जितने चाहे उतने जीरो लगा सकते हैं। तो देखिए मैंने एक लगा दिया, एक और लगा दिया, एक और लगा दिया। अब हमें क्या करना है, छः नंबर के बाद जीरो लगाना है, तो एक दो तीन चार पाँच छः, छः नंबर के बाद मतलब पॉइंट यहाँ लगेगा, तो इसका सिंपली आंसर बन जाएगा zero point zero zero nine three seven five. I hope guys आपको समझ में आ गया होगा कि ऐसा आंसर क्यों आया। सिंपली है, कुछ नहीं किया है, बस हमें टेन बनाते चलना है डिनोमिनेटर में। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट एग्जांपल आप देख सकते हो जो कि हमें गिवन है twenty three upon two cube into five square. इसका हमें फाइंड करना है डेसिमल एक्सपांशन। तो हम लोग बेसिकली क्या करेंगे, डिनोमिनेटर में टेन लाने की कोशिश करेंगे। तो डिनोमिनेटर में आप देख सकते हो टू है मेरे पास जो कि कितनी बार लिया गया, तीन बार लिया गया, और फाइव है मेरे पास जो कि कितनी बार लिया गया, दो बार लिया गया। तो यहाँ पे आप चीज़ मैंने आपको बताया कि टेन हमें लाना है, तो जितना टू होगा उतना ही पाँच लेना पड़ेगा। तो बेसिकली टू यहाँ पे कितनी बार है, तीन बार है, तो बाय डिफॉल्ट मुझे टेन बनाना है तो फाइव को भी कितना लेना पड़ेगा, तीन बार लेना पड़ेगा। बट पहले से दो पड़ा हुआ है तो मुझे एक्स्ट्रा फाइव कितना ऐड करना पड़ेगा, एक ऐड करना पड़ेगा एक्स्ट्रा, है ना, क्योंकि यहाँ पे दो ऑलरेडी पड़ा है। तो मैं यहाँ पे क्या कर दूंगा, एक फाइव से मल्टीप्लाई कर दूंगा, अगर नीचे किया है तो ऊपर भी करना पड़ेगा, तो ऊपर भी हम मल्टीप्लाई कर देंगे। तो ऊपर बन जाएगा हमें गाइस ट्वेंटी थ्री इंटू फाइव और डिनोमिनेटर में हमें मिल जाएगा two cube into five square और यहाँ पे फाइव की पावर वन जो कि हो जाएगा फाइव क्यूब। अब देखिए हो गया ना दोनों का पावर सेम सेम। अब हम लोग ऊपर सिंपली मल्टीप्लाई कर देंगे तो ट्वेंटी थ्री इंटू फाइव होता है सिंपली फाइव थ्री से फिफ्टीन कैरी वन, फाइव टू से टेन, इलेवन, वन हंड्रेड एंड फिफ्टीन होता है। डिनोमिनेटर में आ जाएगा टू इंटू फाइव और सबकी पावर थ्री जो कि हो जाएगा one one five whole upon five two ज़ा होता है टेन और टेन का क्यूब। तो देखिए वन वन फाइव अपॉन कितने जीरो, तीन जीरो। दैट मीन्स मुझे तीन नंबरों के बाद पॉइंट लगाना है, तो पहला नंबर, दूसरा नंबर, तीसरा नंबर के बाद मतलब पॉइंट यहाँ लगेगा, तो हमें आंसर मिल जाएगा सिंपली zero point one one five. तो ये है हमारे पास इसका आंसर। तो चलिए बढ़ते हैं अभी नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो थर्टी फाइव अपॉन फिफ्टी ये हमारे पास लास्ट क्वेश्चन है जो कि टर्मिनेटिंग है। हमें इसका फाइंड करना है डेसिमल एक्सपांशन। तो चलिए देखते हैं थर्टी फाइव अपॉन फिफ्टी का डेसिमल एक्सपांशन क्या होगा। तो हमें क्या करना है, जैसा अब तक करते आ रहे हैं वैसा ही करेंगे। तो थर्टी फाइव का थर्टी फाइव और जो भी डिनोमिनेटर में है हम इसका ले लेंगे प्राइम फैक्टराइजेशन। तो फिफ्टी का प्राइम फैक्टराइजेशन होता है सिंपली फाइव का स्क्वायर जो कि होता है ट्वेंटी फाइव इंटू टू, ये होता है उसका प्राइम फैक्टराइजेशन। अब हम लोग यहाँ क्या करने वाले हैं, जो भी डिनोमिनेटर है वहाँ पे हमें चाहिए 10, बट 10 बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, टू इंटू फाइव करना पड़ता है, जो कि होता है फाइव टू ज़ा टेन या फिर टू फाइव ज़ा टेन। तो जितनी बार यहाँ पे 2 लिया गया है उतनी ही बार हमें 5 यहाँ लेना पड़ता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो 5 कितनी बार लिया गया है, 5 यहाँ पर लिया गया है 2 बार। 5 कितनी बार लिया गया, 2 बार लिया गया। तो सिमिलरली हमें यहाँ पे 2 कितनी बार लेना पड़ेगा, ये भी 2 बार लेना पड़ेगा। बट यहाँ पे आप देख सकते हो 2 यहाँ पे कितनी बार लिया गया है, एक बार लिया गया है। तो और कितनी 2 चाहिए मुझे, और सिर्फ एक 2 चाहिए। तो मैं नीचे भी 2 से मल्टीप्लाई कर दूंगा और ऊपर भी 2 से मल्टीप्लाई कर दूंगा, तो हमें मिल जाएगा 35 इंटू टू और डिनोमिनेटर में हमें मिल जाएगा 5 का square into two into two that means two का स्क्वायर। अब 35 इंटू टू कितना होता है, 70 होल टर्म अपॉन 5 इंटू टू की पावर 2, क्योंकि हम यहाँ पे एक्सपोनेंट का प्रॉपर्टी यूज़ कर रहे हैं। तो हमें मिल जाएगा 70 अपॉन फाइव टू ज़ा टेन का स्क्वायर। 10 का स्क्वायर मतलब कितने जीरो, दो जीरो। तो हमें क्या करना है, दो जीरो के बाद पॉइंट लगा देना है, या फिर आप 10 से 10 कैंसिल कर सकते हो। कैंसिल होने के बाद कितने नंबर बाद पॉइंट लगाना है, एक नंबर के बाद पॉइंट लगाना है। तो एक नंबर के बाद ये है पहला नंबर, इसके बाद पॉइंट लगाना है, मतलब पॉइंट यहाँ लग जाएगा। तो हमें इसका आंसर सिंपली मिल जाएगा 0.7, क्योंकि एक नंबर के बाद पॉइंट लगा है। तो ये है उसका आंसर। आई होप गाइस आपको क्वेश्चन नंबर 2 समझ में आ गया होगा कि कैसे हम बिना डिवाइड किए इनके डेसिमल एक्सपांशन लिख रहे हैं।
अगर मेरा पढ़ाया हुआ आपको समझ में आया है तो लाइक डिसलाइक ज़रूर कीजिएगा ताकि हम समझ पाए कि आपकी पसंद क्या है। कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और सबसे ज़रूरी बात, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much, love you, take care, bye bye.